नमस्कार मित्रों, क्या आप जानते हैं कि विश्व की पहली फिल्म कौन सी थी? आज हम उसी फिल्म की तमाम जानकारियां आपके साथ साझा करेंगे, जैसे इस फिल्म की लंबाई कितनी थी, कब और कहां बनी थी, किसने बनाया था तथा इस फिल्म में कौन-कौन से अभिनेता और अभिनेत्रियों ने काम किया था। अगर आपने अपने इस प्रिय चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं। तो आइए जानते हैं उस फिल्म का नाम। उस फिल्म का नाम है Roundhay Garden Scenes. इस फिल्म की निर्माण उत्तरी इंग्लैंड के खूबसूरत शहर लीड्स के खूबसूरत उपनगर Roundhay के Oakwood Grange में 14 October 1888 को फ्रांस के खोजकर्ता और कलाकार Louis Le Prince के द्वारा किया गया था। इस फिल्म की कुल लंबाई 2 सेकेंड 11 फ्रेम है तथा इस फिल्म के Editor, Cinematographer, प्रोड्यूसर और डायरेक्टर Louis Le Prince खुद हैं। इस फिल्म की मुख्य कलाकार थे Annie Hartley, Adolphe Le Prince जो Louis Le Prince के पुत्र थे, Joseph Whitley और Sarah Whitley थी। इस फिल्म की निर्माण की कहानी रोचक और ज्ञानवर्धक है। तो आइए जानते हैं इस फिल्म की रोचक पहलू। जब Louis Le Prince ने मोशन कैमरा का आविष्कार किया तब उस आविष्कार को परखने के लिए इस फिल्म का निर्माण किया, जो बाद में एक इतिहास बन गई। Louis Le Prince का पूरा नाम था Louis M A Augustine Le Prince. आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा कमेंट्स करके बताइए। देखने के लिए धन्यवाद।